Very very good evening. Voice check करिए, क्लियर है तो हम आगे बढ़े। आज आज की class थोड़ी सी लंबी और important. Clear clear clear. Good evening. चलिए सर स्टार्ट करते हैं। ध्यान से देखते जाइएगा आप कि कैसे करना है, नहीं करना है, सारी चीजें। एक बहुत सिंपल सा चैप्टर है। चैप्टर का नाम है हमारा material कह लो या इन्वेंट्री कह लो। इस चैप्टर के बारे में थोड़ा सा मैं बता दूं, ये आपके सेमेस्टर वन में और एक सेमेस्टर फोर में, यानी दो सेमेस्टर है, एक है सेमेस्टर वन और एक है सेमेस्टर फोर। ये सेम कॉन्सेप्ट सेमेस्टर वन में भी पूछा जाता है और सेमेस्टर फोर में भी पूछा जाता है। अगर मैं बात करूं सेमेस्टर वन और सेमेस्टर फोर की, तो डेट शीट आ गई, एक मिनट। तो मैं कह रहा था सेमेस्टर वन और सेमेस्टर, सेमेस्टर वन जो है ना, हाँ जी वॉइस आ रही है, आ रही है, रुक जाओ एक मिनट। सेमेस्टर वन के अंदर इसको इन्वेंट्री के नाम से और सेमेस्टर फोर में इसे material के नाम से जाना जाता है। लेकिन सेमेस्टर फोर के अंदर ये इन्वेंट्री वाला पार्ट तो रहता ही रहता है, इसके साथ कुछ एक्स्ट्रा भी होता है। यानी ये चैप्टर दो हिस्से में सेमेस्टर फोर में बांट दिया जाता है, एक तो जो हम आज करेंगे ये और प्लस में एक्स्ट्रा। और सेमेस्टर वन के अंदर ये इन्वेंट्री वाले नाम से जाना जाता है।
और मजे की बात है सेमेस्टर वन में भी ये दस नंबर का सवाल पूछा जाता है और सेमेस्टर फोर में भी दस नंबर का। मैं हर बार बताता हूँ बच्चों को सेमेस्टर वन में भी और जब सेमेस्टर फोर में होता है तब भी मैं बताता हूँ कि भैया ये इंपॉर्टेंट है, पढ़ लो। जैसे कि आपका शेयर कैपिटल बारहवीं में भी पूछा जाता है और सेमेस्टर फोर के अंदर भी पूछा जाता है, तो सेम कुछ ना कुछ लिंक रहता है। तो आज हम इसको डिटेल में समझेंगे और इतना बड़ा चैप्टर नहीं है कि इसके लिए हम दो से तीन दिन लगाएं। मैं अगर सिर्फ एक क्वेश्चन कर दूं ना इस चैप्टर का, एक से दो क्वेश्चन, तो क्लियर हो जाता है कि भैया इसी के अंदर ये चैप्टर समझ में आ जाता है। बड़ा सिंपल सी बात है। बच्चे कह भी रहे हैं सर लीफो फीफो एवरेज, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं बच्चे। तो इन्वेंट्री बिजनेस का ना सबसे बड़ी टेंशन, और ज्यादा से ज्यादा जो बिजनेस है ना वो सरवाइव नहीं कर पाते सिर्फ इन्वेंट्री मैनेजमेंट ना होने की वजह से। सर इन्वेंट्री का मतलब क्या है sir? Sir stock. Sir stock का मतलब क्या है? जो आप माल लेके आते हो ना, तो माल जब लेके आती हो तो इसे मैनेज करना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, मैनेज करना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, और स्पेशली जहां पे बहुत बड़े क्वांटिटी के अंदर डील किया जाता है। जैसे सर मैं बात करता हूं केमिस्ट की, केमिस्ट की केमिस्ट की मार्केट ऐसे है ना, जो दवाई वगैरह बेचते हैं केमिस्ट, उनकी मार्केट ऐसे है कि उनके मेडिसिन के ऊपर एक्सपायरी डेट ना बहुत जल्दी की होती है मेडिसिन पे, कुछ पे ज्यादा दिनों की भी होगी, कुछ पे जल्दी पे, और कुछ मेडिसिन उनके ऐसे भी होते हैं जो कि बिक नहीं पाते। जैसे कि मान लेते हैं कि कोविड के टाइम पे आप सपोज एग्जांपल कोविड के टाइम पे आप देखो तो कुछ मेडिसिन ऐसे थे जो कि बहुत बिक रहे थे, या फिर कुछ इक्विपमेंट ऐसे थे बहुत बिक रहे थे, अब बिकने ही बंद हो गए क्योंकि लोगों को जरूरत ही नहीं है। तो केमिस्ट के दुकानदार में ना अगर एक गलती कर दे तो अभी के अभी कुछ एक मिस्टेक कर देना, उनका ना ये पूरा जो केमिस्ट का दुकान का एक सिस्टम होता है ना, वो थोड़ा सा रैक बना के रखते हैं हर चीजों का, ठीक है ना। तो जैसे हमने एक सामान खरीदा, मान लेते हैं एक सामान एक तारीख को खरीदा, एक सामान दो तारीख को खरीदा, एक सामान तीन तारीख को खरीदा, एक सामान चार तारीख को खरीदा, सेम सामान है हमारा ये जो हम बेचते हैं रेगुलर बेसिस पे। तो अब एक तारीख को जो खरीदा, दो तारीख को जो खरीदा, तीन तारीख को जो खरीदा, चार तारीख को खरीदा, इनको क्या करना होता है, सबसे लेटेस्ट वाला कौन सा है, जो मैंने कौन सा खरीदा होगा सर, चार तारीख को जो खरीदा होगा वो सबसे लेटेस्ट होगा, क्योंकि मैंने इसे अभी रिसेंटली चार तारीख में खरीदा। और सबसे पुराना कौन सा होगा सर, एक तारीख। तो अब एक्सपायरी जल्दी किसकी आ सकती है, एक तारीख वाले की आएगी या फिर चार तारीख वाले की? पहले एक्सपायरी एक तारीख वाले की आएगी, चार तारीख वाले की बाद में आएगी। जब हम काउंटर के अंदर सामान रखते हैं ना, तो सामान कुछ हम यहाँ रखते जाते हैं, तो जो पुराना वाला माल होता है वो पीछे जाता जाता है, वो पीछे जाता जाएगा पुराना वाला माल। और हम गलती क्या करते हैं, हम आगे वाले माल को बेच देते हैं सीधा, तो वैसे पुराने वाला पीछे रह गया, वो एक्सपायर हो जाता है, जिसकी वजह से हमें स्टॉक की दिक्कत हो जाती है अच्छी खासी। <clears throat> तो अब हमें इसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए ये मेथड बनाया गया है। कुछ ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ऐसा रहता है कि भैया पुराना माल हम बाद में बेचेंगे, पुराना सामान ज्यादा महँगा बिक सकता है आगे चल के, तो उसको बाद में बेचेंगे। कुछ दुकानदार ऐसा करते हैं कि भैया पुराना सामान पहले बेच दो, खराब हो सकता है, हम पहले नए वाले को रख लेते हैं और पुराने वाले को बेच देंगे। और कुछ दुकानदार बोलते हैं भैया नए और पुराने में कोई फर्क नहीं है, हम डेली बेसिस पे बेचेंगे। तो तीन तरीके के दुकानदार होते हैं, तो उसके अलग-अलग नाम है। इस चैप्टर में हम क्या सीखने वाले हैं, पहले हम चैप्टर का कोर थीम देख लेते हैं। चैप्टर के अंदर क्या सीखेंगे हम, मान लेते हैं एक हमारा फैक्ट्री है, ध्यान देना आप, इस चैप्टर के अंदर क्या सीखेंगे। मान लो हमारा फैक्ट्री है, बिल्कुल ध्यान दीजिए आप, एक फैक्ट्री है और फैक्ट्री के अंदर सामान बन रहा है और यहाँ पे एक हमारा गोडाउन है, गो, यहाँ पे एक गोडाउन है या वेयर हाउस कह लो, गोडाउन या वेयर हाउस, और इसके बाहर यहाँ पे आपका क्या है सर, यहाँ पे शोरूम है या फिर दुकान कह लो, जहाँ से सामान को आप पब्लिक को बेचोगे। ये चेन चलता है। यहाँ पे जब कभी भी क्या करते हैं, ये फैक्ट्री से सामान खरीद के यहाँ पे लेके आते हैं, फैक्ट्री से सामान खरीद के यहाँ लेके आए, और यहाँ पे बहुत बड़ा एक स्टोर होता है जहाँ पे सामान को स्टोर किया जाता है। बड़ी सिंपल सी बात है, मैंने तो इसका रियल एग्जांपल देखा हुआ है, रियल एग्जांपल मैंने देखा है, आप भी देखोगे चांदनी चौक वगैरह पे जाओगे ना, तो ये एक होलसेल मार्केट है, आप देखोगे दुकान इतनी इतनी सी है, लेकिन आप एक करोड़ का ऑर्डर दो, एक करोड़ का ऑर्डर एक्सेप्ट कर लेंगे वो। उनका फैक्ट्री होता है, गोडाउन कहीं और दूर बनाते हैं, क्योंकि चांदनी चौक एक बहुत महँगा एरिया है, सीपी सेम ऐसे महँगा एरिया है, तो एक छोटा सा ऑफिस रहते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, आपको सैंपल रखते हैं सिर्फ दुकान पे। तो ये एक तरीके से मान लो यहाँ पे दुकान पे सैंपल, गोडाउन है यहाँ पे। अब इस गोडाउन पे ये क्या करते हैं, फोन करते हैं यहाँ पे शोरूम से कि भैया हमें इतना माल भेज दो। तो ये गोडाउन के ऊपर जो बैठा है ना अकाउंटेंट, जो गोडाउन पे अकाउंटेंट बैठा है, इसकी जिम्मेदारी बनती है कि इसको कौन सा सामान भेजना है।
नए वाला पहले सामान भेजना है या पहले पुराने वाला सामान भेजना है, या चलेगा दोनों में से कोई भी भेज दो पहले, फटाफट से आया ऑर्डर। तो यहाँ पे जो व्यक्ति काम कर रहा है, जो यहाँ पे व्यक्ति अकाउंटिंग कर रहा है, इसकी अकाउंटिंग को बेसिकली हमें समझना है। और जो यहाँ पे व्यक्ति बैठा होता है वो रजिस्टर के अंदर एंट्री करता है। आप कई बार देखोगे ना तो कई बार गोडाउन से जब सामान आता है ना ट्रक के ट्रक, आपने कई बार मूवी वगैरह में देखा हो या रियल लाइफ में देखा हो, जब गोडाउन के अंदर सामान आ रहा होता है ना तो वहाँ का जो गोडाउन के बाहर गार्ड होगा या फिर गोडाउन को जो पूरा संभालता होगा वो रजिस्टर लेके उस गाड़ी का नंबर, और नॉर्मली आप कहीं अच्छे कहीं भी सोसाइटी वगैरह में भी जाते हो ना तो वहाँ पे भी आपकी एंट्री कराते हैं अंदर आने से पहले, जाने के टाइम पे नहीं कराते अंदर आने के। सेम ऐसे गोडाउन में जब सामान आता है सारा एंट्री वगैरह कराया जाता है। तो हमें अकाउंटिंग किसकी करनी है सर? हमें अकाउंटिंग बेचने के लिए नहीं करनी, हमें अकाउंटिंग इसकी करनी है। तो इसका मतलब जब ये फैक्ट्री से सामान आएगा तो ये खरीद नहीं रहा, ये क्या कर रहा है? रिसीव। और जब ये सामान यहाँ भेज रहा है तो ये बेच नहीं रहा, ये क्या कर रहा है? इशू कर रहा है। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमारा मतलब कि मान लेते हैं कि इतना ज्यादा हम बिजी हैं या फिर हमने ध्यान नहीं दिया, हमने गलत माल भेज दिया वहाँ पे शोरूम में, तो शोरूम में बोलेगा यार ये तूने क्यों भेज दिया, ये तो पहले से पड़ा था, तो वो सामान क्या होगा हमारे वापसी आ जाएँगे, जिसको बोलते हैं हम रिटर्न आ गया, ठीक है ना। कौन सा रिटर्न आया? जो इशू किया था वो क्या आ गया हमारा रिटर्न हो गया। कई बार क्या होता है कि शोरूम वाले ना, शोरूम वाले डील कर लेते हैं कस्टमर से, फोन आया शोरूम में कि भैया मुझे इतनी क्वांटिटी चाहिए सामान, क्या मिल जाएगा? ऐसे सिचुएशन के अंदर अगर आपने बोला इतनी क्वांटिटी सामान चाहिए मिल जाएगा, शोरूम वाले ने बोला कि हाँ, शोरूम वाले ने कस्टमर को बोला जी मिल जाएगा। शोरूम वाले ने यहाँ पे पूछा किससे, इस अकाउंटेंट से, भाई हजार क्वांटिटी भेज दे। इसने बोला सर अभी भिजवा रहा हूँ, दोनों तरफ से ओके, ये भी बोल रहा है भिजवा रहा हूँ, इसने भी बोल दिया दे दूँगा। लेकिन दुकान में देखा तो सिर्फ कितने क्वांटिटी थे इसके पास, 900 क्वांटिटी। ऐसा भी पॉसिबल होता है। तो जब कभी भी हमारे पास सामान नहीं है लेकिन हमने आगे प्रॉमिस कर दिया कि हम आपको दे देंगे, ऐसा नहीं है कि उसे नहीं देंगे, देंगे जरूर, कहीं और से अरेंज करके चाहे देना पड़े। तो जब हमारे गोडाउन में सामान ही नहीं है लेकिन मैंने बोल दिया मैं दे दूँगा, तो उसको बोलते हैं शॉर्टेज। उसको क्या बोलेंगे हम? क्योंकि शॉर्टेज पड़ गया हमारे पास सामान का। सिंपल सा देखो, वर्ड जो बनाया हुआ है ना, अगर आप सही से पढ़ाई करते हो ना, सही से स्टडी करते हो ना, तो जो शब्द बने हुए चाहे इंग्लिश का हो चाहे हिंदी का, आप डेली यूजेस में अकाउंटिंग में तो यूज करते हो, लेकिन उसे कनेक्ट नहीं कर पाते बिल्कुल अच्छे तरीके से। नॉर्मली अगर मैं बोलूँ ना शॉर्टेज, तो आपको पता है शॉर्टेज का मतलब क्या है, लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि भैया सामान था नहीं लेकिन मैंने किसी को प्रॉमिस कर दिया, तो वो किसका पार्ट माना जाएगा, हमारा शॉर्टेज का पार्ट। तो यहाँ पे हमने दो बातें सीखी, हमें अकाउंटिंग किसके लिए करना है, हम सामान बेचने वाले भी नहीं है और हम, हम सामान खरीदने वाले नहीं है। कहीं ना कहीं हम एक मीडियोकर हैं जो कि हम सामान को क्या करने वाले हैं, मैनेज करने वाले हैं। जिसको सामान का मतलब क्या, स्टॉक को मैनेज करने वाले हैं, और स्टॉक कहीं ना कहीं एक material होता है और इसको कहीं ना कहीं क्या बोलते हैं, इन्वेंट्री।
अकाउंट्स के अंदर, अकाउंट्स के अंदर इसको गवर्न करने की ज़िम्मेदारी ए एस टू उठाता है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू कहता है कि भैया इसकी देखरेख मैं करने वाला हूँ। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू कहता है हमें, जिसके ऊपर अप्लाई होता है। तो हमने क्या देखा सर, अब सर ये कैसे करेगा मेंटेन? ये साधारण व्यक्ति अगर आपको ही दिया जाए तो आप बिल्कुल रजिस्टर में एक मेंटेन करोगे। तो रजिस्टर में कैसे मेंटेन करोगे? कोई भी कॉलम हो सकता है। मान लेते हैं कि एक कॉलम, दो कॉलम और तीन कॉलम बना लिए मैंने, सपोज करो बना लिए। यहाँ पे जो मेरे पास रिसीव होगा उसको लिखता जाऊँगा मैं, यहाँ पे जो मेरा इश्यू होगा उसको लिखता जाऊँगा, और यहाँ पे मैं लिख दूँगा कितना बैलेंस है। मान लो मैंने रिसीव किया सौ यूनिट, बेचे मैंने, भेजे कितने यूनिट? अस्सी, तो बच कितने गए? बीस यूनिट। तो हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यूनिट का हिसाब नहीं रखना, यूनिट के साथ साथ हमें उसके अमाउंट का भी ध्यान रखना है, ताकि हमारा अकाउंटेंट जो है एक्चुअल फिगर आउट कर पाए। क्योंकि हमने बोला कि भैया तुझे मैंने ना सौ रुपए वाला सामान दिया है, तो ये तभी प्रॉफिट मार्जिन करके आगे बेचेगा। कई बार दुकान पे ऐसा होता है, बोलता है कि भैया दो तरीके के स्टॉक है, एक पुराने एमआरपी वाला, एक नए एमआरपी वाला है। पुराने वाला स्टॉक पड़ा हुआ है आपको थोड़ा सस्ता पड़ जाएगा, और नए वाला स्टॉक है वो आपको ऑन एमआरपी मिलेगा। ऐसा कई बार आपको दुकान पे देखने को मिलेगा। तो सेम वही तरीका होता है, क्योंकि इनके पास स्टॉक का सारा का सारा क्या रहता है, अपडेट रहता है। सर आपने cost accounting की टाइमिंग दिया था, पता नहीं क्या बातें कर रहे हैं भाई। जो भी है ना आपका अभी जो भी है cost accounting का, मान लो आप जो भी है अभी आपकी क्लासेस चलेगी जब तक ये चैप्टर पूरा अभी खत्म नहीं हो जाता, आप सिर्फ देखते जाइए, समझते जाइए, फिर सारे टाइमिंग वगैरह जो भी, जो बच्चे नए ज्वाइन हुए डेली बेसिस पे बच्चे नए न्यू ज्वाइन होते हैं, तो मैं उनको बोलना चाहूँगा कि भैया आप आज ज्वाइन हुए, कोई फर्क नहीं पड़ता पिछला चैप्टर आपको आता है या नहीं आता, ये किसी से लिंक नहीं है। आज आप आए हो तो बस तसल्ली रखो कि आज जो भी सीखोगे अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा सबसे पहली बात हमने क्या देखा सर, हम जो अकाउंटिंग करने वाले हैं किसके लिए अकाउंटिंग करने वाले हैं, हम हम अकाउंटिंग करने वाले हैं गोडाउन के लिए। और गोडाउन वाले क्या बनाएँगे, एक रजिस्टर बनाएँगे सर। रजिस्टर में कितने कॉलम खींचेंगे, ये तीन ही होना चाहिए, चौथा तो मुझे नहीं लगता जरूरत है। और तीन कॉलम के अंदर क्या लिखेंगे, एक तो ये रिसीव के बारे में लिखेंगे, एक इशू के बारे में लिखेंगे और एक बैलेंस के बारे में लिखेंगे। सर रिसीव के बारे में जब हम लिखेंगे तो रिसीव का मतलब क्या है, हमने सामान खरीदा है? नहीं, हमें कहीं फैक्ट्री से माल आया हुआ है, हम खरीदने के रिस्पॉन्सिबल नहीं हो, तो मालिक खरीदेगा, बस हमारे पास माल आएगा उसकी एंट्री हम करेंगे। इशू का मतलब क्या है सर, शोरूम से ऑर्डर आएगा भैया माल भिजवा दे, मैंने भिजवा दिया और एंट्री कर लिया। बैलेंस का मतलब मेरे पास स्टॉक कितने का पड़ा हुआ है। जो बच्चे टैली वगैरह करते हैं ना लाइफ में, अकाउंटेंट वगैरह की बोलते हैं, जॉब करेंगे टैली करेंगे, तो उसके अंदर अच्छा खासा इन्वेंट्री मैनेजमेंट का स्टॉक इन्वेंट्री एक टैली के अंदर होता है ऑप्शन, तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी करना पड़ता है, तो वो यहीं से मैनेजमेंट करना होता है। सेम ऐसा वो कंप्यूटराइज फॉर्मेट में बन जाता है और ये वाला सेम हमारा क्या बन जाता है, एक मैनुअल फॉर्मेट में, जो हम सीखेंगे मैनुअल, क्योंकि कंप्यूटराइज तो अभी हम कर नहीं सकते।
सर अगर हम रिसीव करेंगे ना तो तीन बातों का ख्याल रखना है। एक सर कितने क्वांटिटी आया ये ख्याल रखना है, एक किस रेट का आया ये ख्याल रखना है, और एक टोटल कॉस्ट कितने की पड़ी हमें ये ख्याल रखना है हमें, क्योंकि उनके साथ ना बिल भी आता है। मान लेते हैं मेरे पास हजार क्वांटिटी आए तो मैं हजार के इसके नीचे लिख दूंगा, दो रुपए वाला था तो मैं किसके नीचे लिख दूंगा, इसके नीचे लिख दूंगा, और फिर टोटल कितने का हो गया, हजार इंटू में दो, टोटल हो जाएगा हमारा दो हजार। जब हम बेचेंगे तो तभी तीन बातों का ख्याल रखना है सर। बेचेंगे तो कितने क्वांटिटी हमने बेच दिया, किस रेट का बेचा, और फिर हमारा पास टोटल कितने का बिका, ये याद रखना है। जब बैलेंस होगा तो बैलेंस में भी तीन बातों का ख्याल रखेंगे, क्या क्या, क्वांटिटी, रेट और टोटल कितने का बचा है। तो कुछ कुछ फॉर्मेट, ये बेसिकली कोई ऐसा स्टेटमेंट का फॉर्मेट नहीं है, मैंने बोला ना कि एक तरीका है बनाने का जिससे कि हमारा काम आसान हो जाता है। सर इसको, इसके अंदर ना कुछ कुछ मेथड्स भी हैं काम करने का। मैंने बोला ना कि पहले वाला पहले बेच देंगे, बाद वाला बाद में बेचेंगे, तो इसमें ना कुछ मेथड्स है। तो कितने मेथड्स है इसके अंदर वो भी हम देख लेते हैं फटाफट कि इन्वेंट्री में कितने मेथड हैं। इन्वेंट्री के अंदर सर इन्वेंट्री में कितने मेथड है, इन्वेंट्री क्या है सर, चैप्टर बोल लो, material बोल लो, कुछ भी बोल लो, आपकी इच्छा है। कितने मेथड है, हालांकि बहुत सारे मेथड होते हैं, लेकिन प्योरली हमारे लिए और जो सबसे ज्यादा पॉपुलर मेथड है ना वो तीन मेथड माने जाते हैं। और हम तीनों मेथड को ऐसे नहीं लिखेंगे, पहले मैं लिख दूं, समझा दूं, फिर उसके बाद चलेंगे हम उस मेथड पे। सर कौन कौन से तीन मेथड है, एग्जाम्पल देखिएगा आप, एग्जाम्पल देखिएगा। मान लेते हैं हमारे पास एक तारीख को सामान, दो तारीख को सामान, तीन तारीख को सामान और पांच तारीख को सामान। इस दिन मैंने सौ यूनिट, दो सौ यूनिट, तीन सौ यूनिट और चार सौ यूनिट, ये हमारे पास सामान पड़ा हुआ है, ये स्टॉक है हमारे पास, ठीक है ना। अब हमने क्या करा, ये स्टॉक है, अब इसके बाद मैंने कहा कि भैया इसमें से कुछ स्टॉक को ना भेजने का टाइम आ गया है। मेरे पास फोन आया और बोला भैया सामान भेज दो। मेरे पास फोन आया और बोला सामान भेजो। भेजने का मतलब क्या कर दो, इशू कर दो। अब मैं यहां पे ऐसा कर सकता हूं कि मैं ये वाला सामान भेज सकता हूं या फिर ये वाला सामान, दो ऑप्शन है मेरे पास अवेलेबल। डेट के हिसाब से मैं रजिस्टर में एंट्री देखूंगा कौन सा सामान भेजना है। अब मेरे गोडाउन के अंदर एक तारीख को सामान आया, दो को आया, तीन को आया और पांच को आया। सबसे पहले कौन सा सामान आया मेरे गोडाउन में, एक तारीख वाला। तो मैंने क्या करा, एक बार को ये वाला सामान मैंने भेज दिया, ये वाला सामान मैंने भेज दिया। उसके बाद फिर से फोन आया, भैया और पचास यूनिट भेजो, सौ तो भेज दिया और पचास भेजो। मैंने उसके बाद कौन सा भेज दिया, ये वाला। फिर मैंने क्या करा, आठ तारीख को और 800 यूनिट खरीद लिए। फिर मेरे पास फोन आया तो मैंने ये वाला भेज दिया। यानी मेरा टेंडेंसी देख रहे हो कि मैं क्या कर रहा हूं, पुराने वाला माल को पहले भेज, भेज बिक जाए ताकि खराब ना हो, पुराने वाले माल को हम पहले भेज रहे हैं ताकि खराब ना हो। तो इसका मतलब जो पहले आ रहा है ना हमें उसको ही पहले भेज रहे हैं, जो पहले आ रहा है उसको हम पहले भेज देते हैं। यानी अगर इसमें से मैं बात करूं कि भैया एक दो तीन पांच आठ में से पहले कौन सा आया, तो जवाब है सर एक वाला पहले हमारा आया। तो यानी जो पहले आया उसे पहले भेज देंगे। थोड़ा सा इसको इंग्लिश में हम बात करें ना, इंग्लिश में कैसे ट्रांसफर करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे, जो पहले आएगा यानी फर्स्ट, फर्स्ट आया का मतलब क्या होगा, इन, और भेजेंगे भी कौन सा, फर्स्ट, और गया का मतलब आउट। तो इसको प्यार से हम शॉर्टकट में अगर लिखें क्या बोलेंगे, फीफो। एग्जामिनर भी जानते हैं कि भैया लंबा नाम हो जाता है क्वेश्चन पेपर में, तो वो इस नाम को क्या इस्तेमाल करते हैं, फीफो के नाम से बोलेंगे। फीफो का मतलब यही सिंपल सी बात है, पुराने वाला सामान भैया पहले बेचा करो, जो पहले गोडाउन के अंदर आया उसे पहले बेचो। तो इसका फुल फॉर्म क्या हो गया हमारा, फुल फॉर्म क्या है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। पहले नाम में देख लो क्योंकि बहुत बच्चे नाम में कंफ्यूज रहते हैं कि क्या करना है। फर्स्ट इन मतलब गोडाउन में पुराने, मैं लिख देता हूं कौन सा माल इस वाले सिचुएशन में अगर ये मेथड आता है तो पहले कौन सा माल बेचोगे आप, नए वाला या पुराने वाला? आपको बेचना है यानी आपको सर इशू करना है, इशू करना है कौन से वाला सर, ओल्ड वाला पहले। बस याद रखने के लिए कई बार भूल जाते हैं कि क्या करना है नहीं करना है। इसके बाद मान लेते हैं एक और मैं टेंडेंसी आपके सामने लेके आया, एक और लेके आया मैं आपके सामने सिचुएशन। सर क्या सिचुएशन लेके आया कि मान लेते हैं आपके पास डेट है इतने सारे, और डेट इतने सारे, मैंने कहा मेरे पास फोन आया, ये सेकंड केस देखिएगा मैं इशू करने जा रहा हूं, मेरे पास फोन आया कि भैया एक काम करो 200 यूनिट भेज दो। मैंने क्या करा, यहां से 200 यूनिट उठा के भेज दिया। फिर फोन आया भैया एक काम करो 700 यूनिट और भेजो, मैंने यहां से फिर से उठा के भेजा। कितने यूनिट सर, 600 ही है यहां तो, और मैंने 100 यूनिट यहां से उठा के भेजा। तो अब मेरा जो काम करने का तरीका है वो थोड़ा सा अलग है सर। मैं पहले कौन सा भेज रहा हूं, नए वाला पहले भेज रहा हूं। अब इनमें से अगर मैं बोलूं कि भैया इनमें से सबसे लास्ट में कौन सा हमारे गोडाउन के अंदर एंट्री ले रहा है, तो आप बोलोगे सर 8 तारीख वाला जो है सबसे लास्ट में गोडाउन में एंट्री ले रहा है, 8 तारीख वाला सबसे लास्ट में एंट्री ले रहा है। मैं सिंपल सी बात करूं तो sir first in first out, और लास्ट वाला जो ले रहा है ना, तो इसका भी एक नाम रख दिया गया। इसमें आपने क्या कहा, मैं दोबारा बोलना चाहता हूं, इसमें क्या है हमारा टेंडेंसी कि लास्ट में जो आया उसको हम पहले बेचेंगे, लास्ट में जो आया उसे पहले भेजेंगे, और लास्ट में को हम लिख क्या देंगे, लास्ट, और आया का मतलब इन, और बेचेंगे कब, फर्स्ट और आउट। मैं बेचेंगे वर्ड इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं, ये थोड़ा सा हमारे ना समझ में आता है, बेचेंगे यानी जा रहा है हमारे पास से। यानी सर यहां पे देखा जाए तो हमेशा आप क्या करोगे, न्यू वाले को इशू करोगे, न्यू वाले को इशू करोगे। सर यहां पे कौन सा स्टॉक इशू करोगे सर, न्यू वाले को इशू करोगे। एग्जाम में देखो सवाल आएगा, बहुत आसान है, कई बार बहुत चीजें ना आसान लगती है और हमें विश्वास भी नहीं होता कि एग्जाम में क्वेश्चन इतने नंबर का आ सकता है, लेकिन आता है तो आता है, उसमें कुछ कर नहीं सकते। कुछ ऑर्गेनाइजेशन ऐसा है, अब ये तो तारीख वाइज था, ठीक है ना, तारीख वाइज था इसका काम। अब कुछ ऑर्गेनाइजेशन ऐसा है जिसका प्राइसिंग इतना सेंसिटिव होता है, हर एक टाइम में चेंज हो जाता है, हर एक टाइम में। एक दिन में वो मान लेते हैं एक तारीख को सामान खरीदता है, एक तारीख को कैसे खरीदता है, सुबह आठ बजे खरीद रहा है, नौ बजे खरीद रहा है, दस बजे खरीद रहा है, ग्यारह बजे खरीद रहा है, बारह बजे खरीद रहा है, फिर दो बजे, यानी एक दिन में ही कई बार सामान को खरीद रहा है और फिर इसको सप्लाई कर रहा है। कुछ ऐसा काम है कि एक दिन में मैं कई बार सामान को खरीदता हूं और फिर मैं क्या करता हूं, सप्लाई कर रहा हूं। तो ऐसे सिचुएशन में ये मार्केट काफी सेंसिटिव होता है। सेंसिटिव होने का मतलब कि सर हम एक दिन के प्राइस में ये डिसाइड नहीं कर सकते कि पहले कौन सा भेजना है। अब इसके अंदर ऐसा नहीं है, यहाँ पे तो लास्ट इन फर्स्ट आउट या फर्स्ट इन फर्स्ट आउट इसलिए हो गया क्योंकि तारीख था हमारे पास, एक बार सामान आया, हम आराम से बैठे हुए हैं, उसके बाद हमने क्या करा, उसको भेज दिया भाई, फिर दोबारा सामान आया, फिर देखेंगे। यहाँ पे तो फटाफट आ रहा है, हम अब कौन सा सामान पहले दें ये तय करना बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, हम एवरेज का सहारा ले लेते हैं कि हम क्या प्राइस पे बेचेंगे उसको, एवरेज पे। हम उसको बेचेंगे किस प्राइस पे, एवरेज पे बेचेंगे। तो एवरेज पे जब बेचेंगे तो उसका नाम हो जाता है हमारा सर वेटेड एवरेज। यहाँ पे क्या है, सिंपल एवरेज भी सिलेबस का पार्ट है, लेकिन weighted average, weighted average method. Weightage का मतलब सर ये उनके लिए पॉसिबल होता है जो फ्रिक्वेंटली खरीदते हैं, और ये सारा काम पता है कौन करते हैं, वैसे ये करते हैं जैसे कि मनी एक्सचेंजर है, मनी का प्राइस जो होता है वो बहुत जल्दी जल्दी फ्रिक्वेंटली क्या होता है सर, चेंज हो जाता है। गोल्ड का काम करते हैं, गोल्ड का आज जाओ रेट लेने, उनके जाओगे ना दुकान पे, वैसे आप जैसे बड़े दुकान पे जाओगे तो वहां पे रेट लिस्ट चलती रहती है। आप आज लेने जाओ, क्या रेट है सर, आज पचपन हजार है। आप कई बार जाना, पेरेंट्स से पूछना कि गोल्ड लेने जा रहे हैं, तो आप जब गोल्ड लेने जाओगे ना तो बोलोगे कि भैया ये तो पसंद आ गया, दो दिन बाद ले जाएंगे, तो वो तुरंत बोलेगा भैया दो दिन बाद ना इसका प्राइस चेंज मिलेगा, हो सकता है बढ़ जाए और हो सकता है तो हर सेकंड में उनका प्राइस चेंज होता रहता है। तो वो क्या करते हैं सर, पिछले दिन का जो एवरेज प्राइस है ना वो आज बताएंगे, आज वाला प्राइस नहीं बताएंगे। आप चाहे तो चेक कर लेना, शेयर मार्केट पे आप जाओगे ना, आप गूगल पे लिख लेना गोल्ड प्राइस टुडे, वहां पे दिखा रहा है पचपन हजार और शायद दुकान पे बोल रहा हूँ आपको छप्पन हजार, शायद दुकान पे बोल रहा हूँ चौवन हजार, तो वो कल वाले का पूरा एवरेज प्राइस आज बेच रहे होते हैं लेके वो। तो ऐसे मार्केट जहां पे बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन आता है उसको बोलते हैं हम वेटेड एवरेज मेथड। तो सर हमारे पास टोटल मिला के कितने मेथड हो गए, तीन, जो मेन मेथड है। इसके अलावा भी बहुत मेथड है हमारे, एवरेज प्राइस मेथड है, सिर्फ एवरेज मेथड है, लेकिन हमारा टोटल मिला के तीन मेथड है। एक है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, एक है लास्ट इन फर्स्ट आउट, एक है वेटेड एवरेज है। सर अब यहां पे काम करने के दो तरीके हैं। दो तरीके कैसे हैं हमारे काम करने के? अब काम करने के तरीके भी देखो यहाँ पे दो हैं। सर दो तरीके कौन-कौन से हैं काम करने के? जैसे सपोज करो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि जैसे ही आया सामान, जैसे ही लिया, फटाफट से हमने क्या करा, उसका एंट्री कर लिया। कुछ लोग जो होता है फटाफट एंट्री करता है, यानी इंस्टेंट एंट्री करेगा, वो इंस्टेंट अपने रजिस्टर के अंदर क्या कर लेगा, एंट्री कर लेगा। और कुछ लोग ऐसा होता है कि भैया पहले सामान खरीद लेते हैं पूरा और संडे वाले दिन जिस दिन छुट्टी होता है उस दिन हिसाब करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एंट्री कर रहा हूं, जैसे ऑफलाइन वाले बच्चों की फीस आया, मैंने कंप्यूटर पर उसी टाइम एंट्री मार दिया। और जहां पे कंप्यूटर की सुविधा नहीं थी मेरे पास, मैं पहले पूरी फीस लेता था और संडे को बैठ के मैं काम करता था। तो दो तरीके की टेंडेंसी हो गई, एक क्विकली काम कर रहे हैं और एक कुछ टाइम के बाद। तो इसको भी रिकॉर्ड करने के दो इसके अंदर प्रोसेस होता है। एक होता है हमारा परपेचुअल सिस्टम। परपेचुअल सिस्टम का मतलब इंस्टेंट रिकॉर्ड करना, जो इंस्टेंट रिकॉर्ड करेंगे उसे बोलेंगे परपेचुअल सिस्टम, और जो कि हम थोड़े टाइम बाद इकट्ठा ही रिकॉर्ड करेंगे उसे क्या बोलेंगे, पीरियोडिक सिस्टम। पीरियोडिक सिस्टम बोलेंगे उसे। पीरियोडिक सिस्टम का मतलब सर, जैसे कि मान लेते हैं कि मैंने पूरे हफ्ते सामान खरीदा, संडे वाले दिन फ्री होंगे और उस दिन क्या करेंगे, इसको हम लिख लेंगे, या फिर संडे वाले दिन फ्री होंगे, जितना इशू किया उसको लिख लेंगे। अब पीरियोडिक सिस्टम कौन फॉलो करता है? पीरियोडिक सिस्टम वो फॉलो करता है जिसके दुकान पे दुकानदारी बहुत कम चलती है, जिसके दुकान पे कस्टमर का इतना रश नहीं होता, वो कौन सा सिस्टम फॉलो करेंगे, पीरियोडिक। लेकिन जिसके दुकान पे बहुत ज्यादा कस्टमर होता है वो तो सोचेगा यार आज नहीं लिखा तो कल तो भूल जाएंगे हम, तो वो कौन सा फॉलो करने वाला है हमारा, परपेचुअल सिस्टम। तो कितने सिस्टम हो गए आपके इन्वेंट्री सिस्टम को मैनेज करने के लिए? एक होता है पीरियोडिक सिस्टम। पीरियोडिक सिस्टम में क्या होगा, इकट्ठा एक बार करेंगे, और परपेचुअल सिस्टम में क्या होगा हमारा, रोजाना काम करना होगा, रेगुलर काम करना होगा। तो सिंपल सी बात करते हैं, इन्वेंट्री के अंदर क्या चल रहा है सर, तीन मेथड्स हैं, तीन मेथड्स है। एक कौन सा है हमारा, लास्ट इन फर्स्ट आउट जिसे लीफो बोलते हैं, एक फर्स्ट इन फर्स्ट आउट जिसे फीफो बोलते हैं, और एक वेटेड एवरेज। और इनको भी मेंटेन करने के दो सिस्टम है, एक कौन सा है हमारा परपेचुअल सिस्टम और एक कौन सा है हमारा पीरियोडिक सिस्टम। दो मेथड है हमारे। तो अगर हम देखें यहाँ पे, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो सिंपल सी बात है सर, इन्वेंट्री में क्या कहा गया है देखते हैं हम क्या लिखते हैं।
कहा गया कि रिकॉर्डिंग द आपका पर्टेनिंग द क्वांटिटी, हमें क्वांटिटी रिकॉर्ड करना है, वैल्यू रिकॉर्ड करना है, इन्वेंट्री आपका हेड कैन बी मेंटेन, जो स्टॉक है ना उसको मेंटेन किया जा सकता है according to the of following two system. दो सिस्टम है, एक है सर पीरियोडिक इन्वेंट्री सिस्टम और एक है परपेचुअल इन्वेंट्री सिस्टम। थ्योरी भी पूछा जा सकता है कि इन्वेंट्री मेंटेन करने के बताओ कितने सिस्टम है। तो मैंने देखा है ज्यादातर बच्चे बोल देते हैं लीफो, फीफो, वेटेड एवरेज, तो ये गलत जवाब है। सिस्टम हमारे दो है और मेथड हमारे तीन है। इस चीज का आपको ध्यान रखना है जब पूछा जाए तो तीन से ज्यादा भी मेथड है। तो हम बेसिकली ना सिंपल सी बात है, हम सवाल करेंगे और सवाल करने के बाद हमें समझ में आ जाएगा कि काम कैसे होने वाला है और किस तरीके से हम काम करेंगे। पहले हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे, छोटे मोटे क्वेश्चन है, और मैं एक ही सवाल लेके तीनों मेथड करके बताने की कोशिश करूँगा। एक ही सवाल लेके, कौन सा चैप्टर है सर? चैप्टर नंबर ये टू मिलेगा आपको, कुछ बच्चों को मैं बता दूँगा लास्ट में, अभी आप समझते जाइए। और कह रहे हैं बच्चे, मैं अभी फिलहाल के लिए बच्चे पूछ रहे हैं सीए इंटरमीडिएट में भी है, फाइनेंशियल सेम में, भाई बच्चे क्या क्या पूछ रहे हैं भैया आपके, मैं सिंपल सी बात कह रहा हूँ। देखो ये बहुत जगह है, सेमेस्टर वन में है, सेमेस्टर फोर में है, सीए इंटरमीडिएट में है, सीएमए में है। तो लेकिन हम अभी क्या कर रहे हैं, बड़ी सीधी सी बात है, हम एक कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं, जिसको आता है अच्छी बात है, जिसको नहीं आता वो एक बार देखेंगे, क्योंकि ये आगे चल के थोड़ा सा हैवी होने वाला है जो कि कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। तो वो सारी बातों को देखेंगे। मैं एक सवाल लूँगा, उस सवाल को मैं एक बार आपको लीफो से फीफो से करके दिखा दूँगा, उसी सवाल को मैं एक बार लीफो से करके दिखा दूँगा, उसी सवाल को मैं एक बार वेटेड। तो एक सवाल से जब मैं तीनों मेथड करूँगा तो आपको क्लियरली अंदाजा हो जाएगा भैया एक्चुअल डिफरेंशिएट क्या है, ठीक है ना। सेम ऐसे मैं बात करूँ तो ये चैप्टर ना सेमेस्टर वन के अंदर तो बस यहीं तक रहता है, मतलब ये चैप्टर आया इसमें से क्वेश्चन आया, लेकिन जब सेमेस्टर फोर के अंदर जाते हैं ना तो ये चैप्टर आने वाले कॉस्टिंग के कई चैप्टर में इनकॉर्पोरेट हो जाता है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहीं तक रहता है। तो ये चैप्टर में जो बच्चे सेमेस्टर वन में हैं उनको भी ये बहुत अच्छे से समझना चाहिए, आगे काम आता है। जो बच्चे सेमेस्टर फोर में हैं उसको भी समझना पड़ता है क्योंकि आगे उसके लिए काम आता है। बस मैं ये कहूँगा।